All right ladies and gentleman, तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आपको लीगल वे में धमकी कैसे <laughs> सॉरी भाई आपको धमकी कैसे देनी चाहिए, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि भाई ये क्या बता रहे हो आप, धमकी कैसे देने, तो देखो मैं आपको बचा रहा हूँ, ठीक है, मैं आपको कुछ सिखा नहीं रहा, मैं आपको कुछ तहजीब सिखा रहा हूँ ताकि आपको फर्दर बचा जा सके। एक्चुअली क्या होता है, जो हमारे indian society में है ना, उन लोगों को धमकी भी देनी नहीं आती। ओके, यहाँ मैं बात कर रहा हूँ लीगल वे में, वैसे तो धमकी दे रहे हैं तभी तो वो फंस रहे हैं, ठीक है। अब धमकी देना मतलब धमकी कैसे देते हैं, तो देखो आपको एज एन एडवोकेट मतलब एज ए इंटेलेक्चुअल चीज़ कभी भी आपको धमकी दो ना किसी को भी, ठीक है। मैं पहले आपको सोसाइटी की बता देता हूँ क्या होता है। हम्म, वो क्या होता है, जैसे किसी की बहस हो गई, ठीक है, बहस हो गई, फिर उसको बोलेंगे तेरे को मार देंगे, पीट देंगे, ये है, तू बाहर निकल वगैरह वगैरह, मतलब कुछ भी ले लो एक्स वाई जेड, उसको ऐसे बोलेंगे तू बाहर निकल तेरे को बताते हैं, हम्म, तू उधर चल तुझे बनाएंगे मंत्री, हम्म, तू बच बच के दिखा बेटा, आज तुझे नहीं छोड़ूंगा ये। क्योंकि देखो ये क्या है, ये मतलब हमारी indian society में ये वर्ड्स है ना, ये बहुत कड़वे होते हैं। ये सोचता है कि धमकी दे रहा है, तो अगली पार्टी क्या करती है, जाके पुलिस में कंप्लेन कर देती है भाई हमें धमकी दे रहा है, ये है वो है, फिर आपको बुलाया जाता है, आपकी आपकी मतलब लग जाते हैं, ठीक है। तो इन चीज़ों से बचने के लिए आपको क्या करना चाहिए, हम्म, वो तो चलो बाद की बात है, हम बात कर रहे हैं प्री लीगल टिप्स में। तो आपको धमकी भी कैसे देनी चाहिए, तो आपको धमकी देनी चाहिए लीगल वे में। अब लीगल वे क्या होता है, ऐसे जैसे कि मान लो आपको कोई परेशान कर रहा है, ठीक है, फिर वो फैमिली में हो या फिर डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा हो या फिर कोई आपका रिलेटिव वगैरह कुछ भी, ठीक है, तो आपको जो धमकी देनी है वो देनी है कि भाई रुक तुझे मैं डंडे पड़वाऊंगा पुलिस के, ठीक है, मतलब अपने एक अथॉरिटी का नाम ले देना है, रुक तुझे जेल भिजवाऊंगा मैं, रुक मतलब तेरी कंप्लेन करता हूँ, रुक तुझे बनाता हूँ, अभी तुझे पावर दिखाता हूँ लॉ की, रुक कोर्ट जाएंगे हम, रुक तुझे सज़ा करवा के छोड़ेंगे हम, ऐसे ये होती है लीगल वे में धमकी। लेकिन हमारी indian society में क्या करते हैं, तू बाहर निकल तेरे को जान से मार देंगे, फिर वो क्राइम हो जाता है वो आईपीसी में, ठीक है, जो होता है ना वो 506 का या फिर जो भी है, तो वो क्राइम हो जाता है। तो आपको ये सब नहीं करना, अगर आपको धमकी देनी है तो किसी अथॉरिटी का नाम ले लेना है। सपोज मैं आपको बताता हूँ, जैसे मैं कभी किसी शॉप पे जाता हूँ या किसी शोरूम में जाता हूँ तो मेरे को सर्विस में डिफेक्ट मिलता है ना, तो मैं उनको ये बोलता हूँ, मतलब अपना बता रहा हूँ मैं, तो उनको बोलता हूँ कि ठीक है भाई हम जाएंगे फिर कंज्यूमर कोर्ट, समझ रहे हो, धमकी भी हो गई और काम भी हो गया। अगली पार्टी ये भी नहीं कह सकती भाई इसने मेरे को धमकी दी है, क्यों, कोर्ट का नाम आ गया ना, हम तो कोर्ट जाएंगे, तो उसको बोल दो आप। ऐसे ही जो भी आपका कंसर्ट, जहाँ भी आप उसको किसी पर्सन को, जैसे मान लो सभी सपोज ससुराल में कोई लड़ाई हो रही है, ठीक है, तो ससुराल में आपने ये बोलना है कि भाई मैं आपको केस करूँगी, ठीक है, केस करूँगी क्योंकि आपने मेरे को हरासमेंट किया है, ओके, और लीगल केस करेंगे, कोर्ट तक पहुँचाएंगे। तो कभी भी आपने ये नहीं कहना भाई तेरे को बाहर मारेंगे पीटेंगे, कभी भी मतलब ऐसे वर्ड यूज़ नहीं करने, जान से मारने वाला तो बिल्कुल यूज़ नहीं करना, ठीक है। तो इसको बोलते हैं लीगल वे में धमकी देना। लीगल वे जैसे लीगल बिल्कुल किसी पब्लिक अथॉरिटी का नाम यूज़ करके, जैसे कि अभी तूने पुलिस के डंडे नहीं खाए हैं, जब तुझे अभी केस करेंगे तो पुलिस के डंडे खाने पड़ेंगे, तू सब कुछ उगल देगा, ऐसे ये सब देना है, ठीक है। वो अपनी जो गवारता है वो छोड़ो, थोड़ा मॉडर्न हो जाइए, ओके। और कोई भी कंज्यूमर है या फिर अगर कोई शॉप वाला या फिर कोई मॉल वाला कुछ कर रहा है तो उसको भी उसको उसके लिए है आप कोर्ट जाएंगे, हम कंज्यूमर कोर्ट जाएंगे, ठीक है। तो हर चीज़ के लिए अथॉरिटी बनी हुई है, ठीक है। तो आपको ऐसे कंप्लेन मतलब सॉरी धमकी देनी है, ओके। वो छोड़ो पुराना, सो अपना वो नया वाला, ओके बाय।